अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर React Native की एप्लीकेशन को क्रिएट करेंगे और साथ ही में फोल्डर स्ट्रक्चर भी देख लेंगे, कौन सा फोल्डर स्ट्रक्चर हम फॉलो करने वाले हैं और क्या-क्या फोल्डर स्ट्रक्चर हमको React Native application के अंदर मिलता है। तो ये सारी चीज़ें अभी हम देखेंगे। तो जहाँ पर भी आपको React Native का प्रोजेक्ट क्रिएट करना है या फिर हमारी एप्लीकेशन का प्रोजेक्ट क्रिएट करना है तो उस पाथ पे आप जाइए। जैसे कि मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर डी ड्राइव के अंदर हूँ और यहाँ पर मेरे पास एक फोल्डर है मोबाइल ऐप्स के नाम से, जिसमें पहले भी बहुत से एप्लीकेशन मैंने बना के रखे, उसके भी ट्यूटोरियल्स मेरे चैनल पर है, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो इसी में मैं क्या करता हूँ, एक न्यू फोल्डर यहाँ पर बना लेता हूँ और इसका नाम हम रखेंगे नेटिव डैश ई कॉमर्स। इसके अंदर हम क्या करेंगे, एक फोल्डर बनाएंगे सर्वर के नाम से, जिसमें हमारा सर्वर का सारा कोड यहाँ पर रहेगा। और इसी के अंदर हम क्या करेंगे, क्लाइंट के नाम से एक और फोल्डर क्रिएट करेंगे, या फिर डायरेक्टली हम क्या कर सकते हैं, क्लाइंट के नाम से React Native की एप्लीकेशन क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए आप क्या करें, पहले शुरू आइए इसके डॉक्यूमेंटेशन पे, गेट स्टार्ट पर क्लिक करिए। कैसे आप React Native की एप्लीकेशन क्रिएट कर सकते हैं, सारा tutorial आपको यहाँ पर मिल जाएगा। आपको क्या करना है, सिंपली देखिए हम यहाँ पर npm का यूज़ कर रहे हैं और यहाँ पर हम एक्सपो का यूज़ करने वाले हैं। अगर आप React Native यूज़ कर रहे हैं यानी CLI अगर आप इसका यूज़ कर रहे हैं तो Node.js फिर JDK ये सारी चीज़ों का सेटअप आपको करना पड़ता है। हम क्या करेंगे, डायरेक्ट एक्सपो का यूज़ करेंगे, मिनिमल सेटअप है, ज़्यादा कुछ हमको करने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती। एक्सपो बिहाइंड द सीन सब कुछ संभाल लेता है। तो हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर इस कमांड को आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। सिंपली आप क्या करें, इसको कॉपी करें, यहाँ से भी आप इस कमांड को कॉपी कर सकते हैं, कॉपी। उसके बाद में आप क्या करेंगे, इस पाथ को जो है टर्मिनल में या फिर कमांड प्रॉम्प्ट में ओपन कर सकते हैं। सिंपली अगर आप विंडोज पर है तो इसी पाथ पे आप क्या करें, CMD को टाइप करें, कमांड प्रॉम्प्ट में ओपन हो जाएंगे कुछ इस तरीके से। उसके बाद में आप क्या करेंगे, इस कमांड को पेस्ट कर देंगे या फिर आप मैनुअली भी टाइप कर सकते हैं। आपको क्या लिखना है, सिंपली लिखना है npx, फिर उसके बाद में आपको लिखना है क्रिएट, फिर डैश एक्सपो डैश ऐप, इतना आपको लिखना है। उसके बाद में आपको अपनी एप्लीकेशन का नाम यहाँ पर ऐड करना है। तो हमारे केस में हम क्या करेंगे, इसको रखेंगे क्लाइंट। तो क्लाइंट के नाम से एक फोल्डर क्रिएट हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, अभी सर्वर के नाम से देख सकते हैं आप। अब जैसे मैं एंटर प्रेस करूंगा ना, यहाँ पर डिपेंडेंसी जो है डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगी और देख सकते हैं आप यहाँ पे क्लाइंट का फोल्डर भी क्रिएट हो चुका है और उसके अंदर जो है npm install की मदद से सारी डिपेंडेंसी डाउनलोड हो रही है। और जब तक ये डाउनलोड होती है आप क्या करें, विजुअल स्टूडियो कोड को भी डाउनलोड करके रखें। आई होप आपने डाउनलोड कर लिया होगा। हम क्या करेंगे, इस प्रोजेक्ट को विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन करेंगे और ये प्रोजेक्ट डाउनलोड होने में दो से तीन मिनट लगते हैं, ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है। सारी डिपेंडेंसी डाउनलोड हो जाती है। उसके बाद में आप जो है इसको एमुलेटर में भी ओपन कर सकते हैं या फिर आप जो है एक्सपो की मोबाइल एप्लीकेशन में भी इसको ओपन कर सकते हैं। एक्सपो गो की एप्लीकेशन को ओपन करिए, क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना है, ऑटोमेटिकली ये प्रोजेक्ट आपके मोबाइल में ओपन हो जाएगा। तो वेट करते हैं पहले इसके फिनिश होने का। जैसे यहाँ पर ये फिनिश हो जाता है तो हम इसको रन कर देंगे।
और रन आप यहाँ से भी कर सकते हैं या फिर आप विजुअल स्टूडियो कोड में भी हमको इंटीग्रेटेड टर्मिनल मिलता है, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। पहले वेट कर लेते हैं इसका फिनिश होने का। तो यहाँ पर देखिए सारी डिपेंडेंसी डाउनलोड हो चुकी है, देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से आपको मैसेज भी मिल जाएगा। इसको मैं कट कर देता हूँ। हम क्या करेंगे, इस फोल्डर को जो है ना विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन करेंगे। तो आपको सिंपली राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा ओपन विथ कोड, इस पर क्लिक करिए, ऑटोमेटिकली ये फोल्डर विजुअल स्टूडियो कोड में ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। और इसके अंदर भी आपको इंटीग्रेटेड टर्मिनल मिलता है, थ्री डॉट्स पर क्लिक करिए। मेन्यू जो है थोड़ा सा आगे पीछे आपको देखने मिल सकता है, डिपेंड करता है आपके स्क्रीन के साइज के ऊपर। हम क्या करेंगे, थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे और टर्मिनल में न्यू टर्मिनल को ओपन करेंगे। अब देखिए यहाँ पे आपको एक और चीज़ नोटिस करना है कि सर्वर के लिए देखिए हमारे पास अलग से फोल्डर है और क्लाइंट के लिए अलग से फोल्डर है। क्लाइंट हमारी React Native की एप्लीकेशन है और सर्वर हमारा नोड Express JS का सर्वर है। तो इसमें कंफ्यूज मत होइए। जब हमको React की डिपेंडेंसी डाउनलोड करना है तो आपको जो क्लाइंट डायरेक्टरी के अंदर स्विच होना पड़ेगा, और जब हमको सर्वर की डिपेंडेंसी को डाउनलोड करना है तो आपको सर्वर की डिपेंडेंसी को डाउनलोड करना पड़ेगा। अब मैं क्या करता हूँ, पहले शुरू जो है एक्सपो की एप्लीकेशन को रन कर देता हूँ, यानी React Native की जो हमारी एप्लीकेशन है उसको हमको रन करना है। तो हम क्या करेंगे, पहले शुरू स्विच होंगे क्लाइंट के अंदर, तो आपको लिखना है सी डी क्लाइंट, इसके अंदर स्विच हो गए हम। इसके बाद में आपको लिखना है npm start command, इतना लिख के आप एंटर प्रेस करिए। तो एक्सपो की मदद से जो है हमारा प्रोजेक्ट बंडल स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हैं आप फर्स्ट टाइम में देखिए यहाँ पर एक फोल्डर भी बन जाता है डॉट एक्सपो के नाम से। क्लाइंट डायरेक्टरी को एक्सपेंड करेंगे तो डॉट एक्सपो के नाम से जो यहाँ पर पैकेज बन जाता है। और यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से क्यूआर कोड आपको देखने मिल जाता है। तो अगर आप मोबाइल एप्लीकेशन में देख रहे हैं ना, तो आप क्या करें, इस क्यूआर कोड को स्कैन करें, ऑटोमेटिकली एप्लीकेशन जो है आपके फ़ोन में ओपन हो जाएंगी। और अगर आप एमुलेटर का यूज़ कर रहे हैं ना, तो देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है प्रेस ए, अगर आप ए प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिकली जो है एमुलेटर में ये ओपन हो जाएगा। उसी तरीके से वेब भी आता है, लेकिन वेब हम यूज़ नहीं करेंगे, हम यहाँ पर एमुलेटर यूज़ करेंगे। और आप चाहे तो मोबाइल का यूज़ कर सकते हैं। इस क्यूआर कोड को स्कैन करिए, एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन में ओपन हो जाएंगी। उसी तरीके से डीबगर, रीलोड कुछ करना है तो यहाँ पर एक्स्ट्रा ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है, आप चेकआउट कर सकते हैं। इनकेस अगर आप भूल जाए क्या क्या ऑप्शन आपके पास है तो आप क्वेश्चन मार्क प्रेस करेंगे तो वापस से ये कमांड्स जो है डिस्प्ले होंगे। तो चलिए मैं क्या करता हूँ, पहले शुरू एमुलेटर भी ओपन कर लेता हूँ। तो एंड्रॉइड स्टूडियो को हम यहाँ से ओपन करेंगे और यहाँ से मैं क्या करता हूँ, इस थ्री डॉट्स पर क्लिक करूंगा और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा वर्चुअल डिवाइस मैनेजर, इस पर आपको क्लिक करना है। तो हम क्या करेंगे, पिक्सल थ्री एम एस को टेस्ट कर लेंगे या फिर सेवन में भी कर सकते हैं। सो पहले शुरू डेटा को वाइप कर देता हूँ मैं, अगर प्रीवियस एप्लीकेशन का डेटा रहेगा तो इसमें से वाइप हो जाएगा। हम जो यहाँ पर पिक्सल सेवन देख लेंगे। सो प्ले पर आप क्लिक करिए तो एमुलेटर यहाँ पर ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा। कुछ इस तरीके से ये ओपन होगा। फर्स्ट टाइम में बूट होता है, बूट होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, डिपेंड करता है आपके सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन क्या है, तो उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा स्लो भी चलता है और अच्छा कॉन्फ़िगरेशन है तो थोड़ा फास्ट भी आपको देखने मिल जाता है। अभी जैसे रन हो जाता है ना, उसके बाद में कुछ इस तरीके से बूट आता है और इसमें नॉच है ना, सो मैं नॉच वाला यूज़ नहीं करना चाहता, सो इसको मैं कट कर देता हूँ।
हम क्या कर लेंगे, पिक्सल थ्री ए यूज़ कर लेंगे या फिर मैं बाद में डिवाइस चेंज कर लूँगा। फर्स्ट वाला मेरे पास एक है, देखिए पिक्सल थ्री ए, तो इसका मैं फ़िलहाल के लिए यूज़ कर लेता हूँ, बाद में हम इसको भी चेंज कर लेंगे। और आईओएस के लिए मेरे पास देखिए एक्सकोड नहीं है तो मैं उसका टेस्ट करके आपको नहीं बता सकता। अगर आप आईफोन के लिए बना रहे हैं तो एक्सकोड में आपको ऑप्शन मिल जाता है और एमुलेटर प्रोसेस स्टार्ट है, सो एरर शो कर रहा है। ऐसा देखिए आपको भी एरर शो कर सकता है, लेकिन आप सिंपली इसको क्लोज करिए। यहाँ पर देखिए पिक्सल थ्री ए डिवाइस हमारे पास रन हो रहा है। ये भी थोड़ा सा टाइम लेंगे बूट होने में, नहीं होता है तो आप इस पावर बटन को प्रेस कर सकते हैं तो बूटिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से जो है बूट होता है और थोड़ा स्लो बूट होता है। जब तक ये बूट हो रहा है हम क्या करेंगे, फोल्डर स्ट्रक्चर एक बार देख लेंगे और यहाँ पर इसको एज it is run रखे बैकग्राउंड में। अब जैसे आप क्लाइंट फोल्डर को एक्सपेंड करेंगे ना तो आपको बहुत से फाइल्स और फोल्डर्स इसमें देखने मिल जाते हैं। एसेट्स के अंदर आप क्या कर सकते हैं, अपने आइकॉन्स, इमेजेस, फॉन्ट्स या फिर जितनी भी आपको जो है एसेट्स रखने हैं। एसेट्स का मतलब क्या होता है, जो भी आपके पास ऑडियो, वीडियो, डॉक्यूमेंट्स जो भी एप्लीकेशन में स्टैटिकली आपको शो कराना है तो आप इसके अंदर उसको रख सकते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर एडेप्टिव आइकॉन है, इसको ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से शो कर रहा है। तो इसके बदले आप अपना लोगो भी ऐड कर सकते हैं या फिर स्प्लैश स्क्रीन, जैसे हमारी एप्लीकेशन रन होती है ना तो एक स्क्रीन शो करता है, तो ये है स्प्लैश स्क्रीन, आप इसको भी चेंज कर सकते हैं बाद में। और इसके बाद में देखिए नोड अंडरस्कोर मॉड्यूल्स का फोल्डर है, तो सारी डिपेंडेंसी यहाँ पर डाउनलोड होती है और इनिशियल टाइम पे इस फोल्डर का साइज काफ़ी बढ़ जाता है। लेकिन हम जैसे इसको बिल्ड देंगे ना तो फिर कॉम्प्रेस होके हमको डेटा मिलता है, तो फाइल का साइज काफ़ी कम होके हमको इसमें मिल जाता है। उसके बाद में गिट इग्नोर की फाइल है, तो कोई भी कॉन्फिडेंशियल फाइल है या फिर हैवी फाइल है जिसको आप गिटहब पर पुश नहीं करना चाहते तो आप इसके अंदर उसको रख सकते हैं। जैसे कि बाय डिफॉल्ट इसमें देखिए एक्सपो की फाइल है, डिस्ट है, web build, node modules dot E N V की फाइल, तो ये सारी चीज़ें बाय डिफॉल्ट आती है। हम क्या करेंगे, सेपरेट इसको बाद में देखेंगे, अभी इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, इसको कट कर देता हूँ। उसके बाद में हमारे पास मेन एंट्री पॉइंट फाइल होती है ऐप डॉट जे एस। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो देखिए एक टेक्स्ट है अपने पास, open up app dot J S to start working on your app. पहले देख लेता हूँ मैं बूट हो गया नहीं, तो बूट हो चुका है और थोड़ा सा इसको मिनिमाइज कर देता हूँ मैं, साइड बाय साइड कर लेता हूँ ताकि आपको दिखाई दे। अब ठीक है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर प्रेस करेंगे ए, क्योंकि हम एमुलेटर में देख रहे हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर ए प्रेस करेंगे। और अगर आप एक्सकोड में देख रहे हैं तो वहां पर जो भी ऑप्शन शो कर रहा है तो आप वो प्रेस करिए। विंडोज में एक्सकोड सपोर्ट नहीं करता है, तो यहाँ पर हमने ए प्रेस किया तो यहाँ पर हमारी एप्लीकेशन जो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गई। देख सकते हैं आप नीचे installing Expo go on Pixel three A, उसमें ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएंगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये स्प्लैश स्क्रीन, और जैसे यहाँ पर ये पूरा डाउनलोड होता है तो आपको आउटपुट भी देखने मिल जाएगा। देखिए यहाँ पर बिल्ड कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर देखिए एक टेक्स्ट हमको देखने मिल जाता है और फर्स्ट टाइम में देखिए आपको कुछ इस तरीके से भी मिलेगा। और ऐसा बीच में अगर आपका जो है स्टक हो जाता है ना तो आप क्या करें, यहाँ से आर को प्रेस करें तो एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली जो है रीलोड हो जाएंगी। देख सकते हैं आप, कभी कभार आपको जो है ये स्पिनिंग साइन भी देखने मिल सकता है, बार बार ये स्पिन होता रहेगा। तो आप क्या करें, वापस से एप्लीकेशन को मिनिमाइज कर दें और इसको कट करके आप डबल से एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं। इसको भी मैं मिनिमाइज कर देता हूँ।
और यहाँ पर देखिए बीच में आपको ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो आप क्या करें, मेन मेन्यू पर जाइए और एक्सपो गो को आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं। जैसे आप ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस नजर आएगा। और यहाँ पर देखिए जो भी एप्लीकेशन का नाम है, जैसे कि हमारे केस में क्लाइंट, तो यहाँ पर क्लाइंट बराबर से शो कर रहा है। इस पर क्लिक करेंगे, एप्लीकेशन यहाँ पर फिर से रिलोड हो जाएंगे। देख सकते हैं आप यहाँ पर ये रिलोड हो गई। यहाँ से आप कंटिन्यू पर क्लिक करिए और यहाँ पर इसको क्लोज कर दीजिए। फर्स्ट टाइम में कुछ इस तरीके से आपको आउटपुट देखने मिलेगा जो कि ऐप डॉट जे एस में बाय डिफॉल्ट आता है। आप इसको चेंज भी कर सकते हैं, जैसे कि मैं इसको कट कर देता हूँ और इसके बदले हम लिख लेंगे यहाँ पर techinfo yt। इतना लिखा मैंने, सेव कर लेता हूँ। जैसे सेव किया तो देखिए ऑटोमेटिकली चेंजेस यहाँ पर डिटेक्ट हो गए और रियल टाइम में डेटा यहाँ पर चेंज हो रहा है। तो इस तरीके से जो आप इसमें चेंजेस कर सकते हैं। कैसे करेंगे और आगे हम देखेंगे स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें हम यहाँ पर देखने वाले हैं। उसके बाद में हमारे पास है ऐप डॉट जेसन, तो इसमें हमारे एप्लीकेशन की कॉन्फ़िगरेशन है, जैसे कि कौन सा आइकन आपको शो करना है, स्प्लैश स्क्रीन पे क्या चाहिए, फिर एसेट कैसे स्टार्ट होगा, आईओएस प्लेटफॉर्म, यहाँ पर प्लेटफॉर्म के लिए भी अलग से जो है आपको बता देता है क्या क्या सपोर्ट करता है। और भी अगर आपको कुछ चीज़ें ऐड करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। हम देखेंगे बाद में इसको और एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे, फिलहाल आपको इसमें कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है। उसके बाद में बेबल कॉन्फ़िग फाइल है, क्योंकि आपको पता होगा React जो है बिहाइंड द सीन बेबल पर काम करती है। बेबल की भी एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल आती है, इसमें भी आप जो है प्रीसेट सेट कर सकते हैं, लेकिन इसमें भी कुछ भी छेड़छाड़ करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद में पैकेज लॉक जेसन की फाइल, डिपेंडेंसी की डिपेंडेंसी यहाँ पर शो करती है, यानी कोई भी अगर आप पैकेज डाउनलोड करेंगे तो उसको काम करने के लिए कितने और सब पैकेजेस चाहिए तो उसकी सारी डिपेंडेंसी यहाँ पर रहती है। यहाँ पर भी आपको छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपली आप देखिए यहाँ पर पैकेज जेसन की फाइल है, इसमें अगर आपको चेंजेस करना है तो आप कर सकते हैं। कैसे करेंगे, यहाँ पर स्क्रिप्ट आप ऐड कर सकते हैं, डिपेंडेंसी डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पर वो शो करेंगी। उसी तरीके से डेव डिपेंडेंसी अगर आप यूज़ करेंगे तो वो यहाँ पर शो करेंगी। और भी अगर आपको प्रॉक्सी ऐड करना है या फिर और कुछ सेटअप आप देखना चाहते हैं तो आप इसके अंदर चेंज कर सकते हैं। गूगल भी कर सकते हैं, पैकेज जेसन में आप क्या-क्या चीज़ें जो है चेंज कर सकते हैं, तो उसके ऊपर भी आप देख सकते हैं, काफ़ी आर्टिकल्स आपको देखने मिल जाएंगे। मेक श्योर जरूर देखें तो आपको भी बेसिक आइडिया होगा क्या-क्या कस्टमाइजेशन हम इसके अंदर कर सकते हैं। तो यही था सब, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। हमने यहाँ पर React Native की एप्लीकेशन को क्रिएट किया और उसको एमुलेटर के अंदर ओपन किया। आप चाहें तो उसको मोबाइल एप्लीकेशन में भी ओपन करके टेस्ट कर सकते हैं। मोबाइल एप्लीकेशन आप अपने प्ले स्टोर से या फिर आईओएस स्टोर से जो है डाउनलोड कर लें। उसके बाद में सिंपली आपको एप्लीकेशन को रन करना है। रन करने के बाद ये जो क्यूआर कोड आ रहा है, आपका जो भी क्यूआर कोड है आपको उसको स्कैन करना है और ऑटोमेटिकली ये सेम एप्लीकेशन अभी जो यहाँ पर एमुलेटर में शो कर रहा है वही चीज जो है आपके फोन में भी शो करेगा। सो आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, राउटिंग का थोड़ा सा सेटअप स्टार्ट में कर लेंगे ताकि बाद में हमको राउटिंग देखना ना पड़े। तो राउटिंग का भी थोड़ा सा सेटअप हम इसमें करके रख लेंगे।